दोस्तों welcome to our channel Knowledge Guruji. इस वीडियो में दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे रेलगाड़ी संबंधी प्रश्न को कैसे हल करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों रेलगाड़ी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो एसएससी की एग्ज़ाम हो या बैंक का एग्ज़ाम हो तो दोनों एग्ज़ाम में ही पूछा जाता है। एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आ सकते हैं दोस्तों ट्रेन से रिलेटेड। तो दोस्तों इनको हल करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि इसमें एक चीज़ कॉमन होती है कि चाल बराबर दूरी बटे समय। इस फार्मूले से दोस्तों आप पूरा के पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। बस आपको बेस्ट अप्रोच चाहिए कि कैसे सॉल्व करें। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, तो इसकी सहायता से आप दोस्तों क्वेश्चन को हल कैसे करते हैं। तो चलिए दोस्तों, जैसे कि हमारा पहला है बहत्तर किलोमीटर पर घंटा को मीटर पर सेकंड में बदल लो, तो इसको आप कैसे बदलेंगे। तो सबसे पहले आप दोस्तों करेंगे हम लोग कैसे बदलेंगे, तो बहत्तर ऐसे लिख लेंगे। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक हज़ार मीटर। अब ये अपान में जा रहा है दोस्तों किलोमीटर पर आवर मतलब बटे, तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ, एक मिनट में साठ सेकेंड। ओके दोस्तों, ये जीरो से जीरो कटा, आगे आ जाएगा बहत्तर into ten upon six, thirty six, ये छत्तीस दूनी बहत्तर, टोटल आ जाएगा बीस मीटर पर सेकेंड। ओके दोस्तों, आप इसकी सहायता से आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए किलोमीटर को मीटर पर सेकंड में कैसे बदलते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि बहत्तर किलोमीटर है दोस्तों, तो इसको बहत्तर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलो, तो इसमें हम लोग पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हैं। तो अठारह चौक बहत्तर, तो ये आ जाएगा बीस किलोमीटर, बीस मीटर पर सेकेंड। तो आप इस मेथड से भी निकाल सकते हैं या इस तरीके से भी निकाल सकते हैं कि पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई कर दें तो भी आंसर आ जाएगा। आई होप आपको समझ में आया होगा दोस्तों। में आता है दोस्तों हमारा कि 45 मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कैसे बदलें। तो क्या करेंगे, 45 इसको ऐसे लिख लेंगे और इसमें ऊपर हम लोग करते थे पाँच बटे अठारह, तो इसमें हम लोग कर देंगे अठारह बटे पाँच का मल्टीप्लाई, तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो पाँच निम पैंतालीस, अठारह निम एक सौ बासठ, तो ये हमारा एक सौ बासठ आ जाएगा किलोमीटर पर आवर में। तो आई होप आपको दोस्तों समझ में आया होगा। इस तरीके से आप आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, या आपको अगर पता ना हो कि मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कैसे बदलते हैं, तो इस तरीके से आप आसानी से बदल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग कुछ बातें सीखते हैं जो कि ट्रेन से संबंधित है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको कुछ पॉइंट पता होने चाहिए जो कि ट्रेन के संबंधी क्वेश्चन को हल करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग सीखेंगे, पहला पॉइंट है हमारा कि ट्रेन संबंधी क्वेश्चन जब भी होते हैं तो उसमें दो ऑब्जेक्ट होते हैं। पहला तो खुद ट्रेन हो जाता है और दूसरा जो होता है जो ट्रेन के द्वारा पार किया जाता है। तो जैसे कि हमने मान लिया कि पहली ट्रेन जा रही है एक स्टेशन से, तो ट्रेन की जो लंबाई हो जाएगी वो और इस प्लेटफॉर्म की लंबाई हो जाएगी, दोनों जुड़ जाती हैं। तो पहला ऑब्जेक्ट हो गया ट्रेन और दूसरा हो जाएगा प्लेटफॉर्म। आई होप आपको दोस्तों समझ में आई होगी ये बात। चलिए कुछ और पॉइंट की बातें हैं जो हम लोग सीखते हैं।
तो दो बातें मैं बताने जा रहा हूँ, उसको ध्यान से देखना। तो सबसे पहले ट्रेन को क्वेश्चन से करने से पहले मैं आपको बताऊंगा दो बातें कि दूरी सदैव इसमें जोड़ते हैं हम लोग, जैसी भी दूरी हो दोस्तों। तो जैसे प्लेटफॉर्म की लंबाई है और एक ट्रेन की लंबाई है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई हम लोग मान लेंगे एल वन और, और ट्रेन की लंबाई मान लेंगे एल टू, तो दोनों हो जाएंगी L one plus L two, तो दूरी सदैव हमेशा जोड़ देंगे दोस्तों हम लोग। ओके, और चाल जो होती है, ट्रेन की चाल है या दूसरी, जैसे कि एक ट्रेन जा रही है और दूसरी ट्रेन उधर जा रही है, तो चाल जो होती है वो दिशाओं पर निर्भर करती है। जैसे कि एक जा रही है पूरब की ओर, एक पश्चिम की ओर जा रही है, मतलब जब विपरीत जा रही हो तो चालों को मैं आपको भी बताऊंगा कि कैसे कैसे चेंज होती हैं। I hope आपको दोस्तों ये बात समझ में आई होगी। कुछ टाइप हैं जिनको आपको ध्यान से देखना है कि पहला टाइप है इसमें दोस्तों, जब ट्रेन किसी आदमी या खंबे या किसी पेड़ को पार करे, तो दोस्तों इसमें हमेशा खंबे या आदमी या पेड़ की लंबाई को हमेशा कांस्टेंट मानेंगे, इसकी कोई लंबाई नहीं दोस्तों हम लोग मानेंगे। ओके दोस्तों, ये बात आपको ध्यान रखनी चाहिए। तो दोस्तों कोई ट्रेन जा रही है एस की speed से, ओके दोस्तों, जिसकी लंबाई है एल, और जो एक खंबे को टी सेकंड में पार करती है, तो दूरी क्या हो जाएगी, चाल बराबर क्या होती है, speed इक्वल टू क्या हो जाएगा, चाल बराबर दूरी कितनी है, एल मान ली। ओके दोस्तों, एल बटे टी। I hope आपको दोस्तों ये समझ में आया होगा। चाल बराबर दूरी बटे समय हो जाएगा, क्योंकि इसमें चाल जुड़ जुड़ेगी नहीं, ये एक ही दिशा में जा रही है दोस्तों, एक ही ट्रेन है ना कि खंबा चलता है, खंबा तो स्थिर रहता है, तो इसकी चाल कोई कांस्टेंट होगी। और जब भी खंबा या पेड़ या आदमी की बात हो तो इसमें दूरी या लंबाई कह सकते हैं कांस्टेंट रखेंगे हमेशा। ओके दोस्तों, तो इसमें इसीलिए लंबाई इसमें जोड़ी नहीं, तो चाल बराबर दूरी बटे समय, इसके हिसाब से ये फार्मूला बन गया इसमें। ओके दोस्तों, अब अगला टाइप देखते हैं दोस्तों। अगला टाइप आता है जब ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को पार करे, तब क्या कंडीशन होगी दोस्तों। दोस्तों मैं आपको वो पूरा बेसिक बता रहा हूँ, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें और इसके बेसिक्स को पहले कंसल्ट करें, उसके बाद क्वेश्चन लगाएं। ओके दोस्तों, तो, तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो मान लीजिए एक ट्रेन जा रही है एल टू लंबाई की, या कह सकते हैं एल वन लंबाई की एक, एक ट्रेन है, और इसकी speed है एस मान सकते हैं, और ये प्लेटफॉर्म एल टू लंबाई का एक प्लेटफॉर्म है, इसको पार कर रही है। तो दोस्तों प्लेटफॉर्म तो चल नहीं सकता है, तो इसकी speed जो होगी कांस्टेंट होगी, मीन्स जीरो होगी। तो दोस्तों इसमें speed कांस्टेंट होगी तो इसमें speed एक ही रहेगी। ओके दोस्तों, तब क्या फार्मूला बनेगा, तो दोस्तों में चाल बराबर क्या होता है दोस्तों, आपको पता होगा, चाल बराबर दूरी बटे समय। मैंने आपको दोस्तों बताया था पीछे कि लंबाइयाँ हमेशा जुड़ती हैं, तो दूरी कितनी है, लंबाई कह सकते हैं या दूरी कह सकते हैं, एक ही बात। तो L one plus L two हो जाएगा दोस्तों। I hope आपको दोस्तों समझ में आ रहा होगा। L one plus L two upon, और ये टी वन समय में, या कह सकते हैं टी समय में पार कर रही है प्लेटफॉर्म को। ओके दोस्तों, तो L one plus L two upon T, या टोटल कह सकते हैं S equal to L one plus L two upon T. तो इसका फार्मूला ये हो जाएगा दोस्तों। I hope आपको दोस्तों ये समझ में आया होगा।
चलिए अगले टाइप की ओर चलते हैं। तो हमारा तीसरा टाइप जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिए। तो तीसरा टाइप है जब एक गतिमान ट्रेन किसी दूसरी गतिमान ट्रेन को पार करे, तो इसमें दो कंडीशन आएंगी दोस्तों। तो दोस्तों एक ट्रेन हमने मान ली ए और दूसरी ट्रेन मान ली बी, और जब विपरीत दिशा में हो तो एक ट्रेन जा रही है दोस्तों पूरब में और दूसरी जा रही है पश्चिम में, मीन्स विपरीत दिशा हो, मतलब एक की एक दूसरे के अपोजिट हो, तो क्या होता है कंडीशन। तो मान ली इसकी लंबाई दोस्तों एल वन है, इसकी लंबाई एस टू है, और ये एस वन चाल से जा रही है, ये एस टू चाल से जा रही है दोस्तों। ओके दोस्तों, और समय दोनों में बराबर है टी, तब क्या होगा? तो आपको पता होगा कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो दोस्तों एक बात आपको ध्यान रखनी, जब विपरीत दिशा में जाएं दोनों एक दूसरे की ट्रेन एक दूसरे को पार करें विपरीत दिशा में, तो चाल हमेशा जुड़ती है। तो चाल क्या है दोस्तों, ये हो गया S one plus L S two equal to क्या हो जाएगा, और लंबाई हमेशा जैसी भी दूरी जैसी भी ट्रेन हो, जब जहाँ भी समान दिशा हो जहाँ विपरीत दिशा हो, तो लंबाई हमेशा जुड़ती है। तो L one plus L two upon समय हमेशा वही रहता है एक ही, तो अपान टी। तो ये फार्मूला हो जाएगा दोस्तों विपरीत दिशा के लिए। I hope आपको दोस्तों ये समझ में आया होगा। चलिए दोस्तों हम लोग सीखते हैं कि जब दिशा जब दिशा भेद समान हो, कि ट्रेनें एक दूसरे की समान दिशा में जा रही हों, तब क्या होगा। अब क्या होगा दोस्तों, मान लीजिए एक ट्रेन ए हो एक ट्रेन बी है, तो ये एल एल वन लंबाई की है, ये एल टू लंबाई की है, और ये एस वन चाल से जा रही है, ये एस टू चाल से जा रही है। ओके दोस्तों, और समय हमेशा समान रहता है, तो फार्मूला क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो मैंने आपको बताया था कि जब विपरीत दिशा हो तब चालें जुड़ती हैं, ये तो समान दिशा में जा रहे हैं तब चालें घट जाएंगी। ओके दोस्तों, तो S one minus S two equal to दूरी कितनी है, लंबाइयाँ हमेशा जुड़ती हैं दोस्तों, ट्रेन की लंबाई एल वन, ये एल टू, तो L one plus L two upon समय हमेशा वही रहता है, हमेशा एक ही, तो ये फार्मूला हो जाएगा। I hope आपको दोस्तों ये समझ में आया होगा। चलिए दोस्तों इसका अगला टाइप देखते हैं। दोस्तों हमारा है टाइप फोर, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो जब दोस्तों एक गतिमान ट्रेन किसी दौड़ते हुए व्यक्ति को पार करे तब क्या टर्म्स एंड कंडीशन होगी। मान ली एक ट्रेन है दोस्तों एल लंबाई की, ओके दोस्तों, और इसकी speed है एस वन, और एक व्यक्ति जा रहा है जिसकी speed है एस टू। तो मैंने आपको पीछे बताया कि आदमी या खंबे या कुछ भी हो दोस्तों, ब्रिज हो सकता है, तो उसकी लंबाई को हम लोग काउंट नहीं करते, हमेशा कांस्टेंट मानेंगे। तो इसकी एस वन हो गई, एस वन चाल हो गई, इसकी एस टू हो गई, और ये टी समय में पार कर जाती है ट्रेन। तब क्या हो गया दोस्तों फार्मूला, तो चाल बराबर क्या होता है दोस्तों, दूरी बटे समय। आपको पता ही होगा दोस्तों, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो दूरी कितनी है दोस्तों, एल वन लंबाई की एक ट्रेन है, ओके दोस्तों, या एल कह सकते हैं, एल लंबाई की ट्रेन है, और समय कितना है दोस्तों, टी समय में पार करती है, तो चाल कितनी हो जाएगी, S one plus S two.
सॉरी दोस्तों, ये आदमी जो भाग रहा है एक ही दिशा में भाग रहा है जहाँ से ट्रेन जा रही है। तो दोस्तों ट्रेन को पकड़ने के लिए आप पीछे थोड़ी भागेंगे, आगे ही भागेंगे। तो चाल हमेशा जब समान दिशा होती है तब चाल घटती है। तो S one minus S two हो जाएगा दोस्तों। तो S one minus S two equal to L upon T, ये हमारा फार्मूला हो जाएगा वो दोस्तों। I hope आपको दोस्तों ये समझ में आया होगा। हमारा लास्ट टाइप है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है जब कोई ट्रेन किसी दूसरी ट्रेन समान दिशा में जा रही हो उसमें बैठे व्यक्ति को पार करे तब क्या लगेगी टर्म्स एंड कंडीशन। मान ली एक ट्रेन ए है, दूसरी ट्रेन बी है। ओके दोस्तों, इसकी लंबाई हमने मान ली एल वन और इसकी लंबाई ट्रेन की लंबाई एल टू। ओके दोस्तों, और ये एस वन चाल से जा रही है और दूसरी एस टू चाल से जा रही है और ये टी समय में फिक्स टाइम पर मतलब एक दूसरे को पार करती है, तब क्या होगी। तो मैंने आपको पीछे बताया था चाल बराबर दूरी बटे समय होता है दोस्तों, चाल बराबर दूरी बटे समय। ओके दोस्तों, तो चाल हमेशा घटेगी जब समान दिशा में जाए। तो S one minus S two equal to दूरी क्या हो जाएगी, एक ट्रेन की लंबाई एल वन है, दूसरी ट्रेन की लंबाई एल टू है। तो इसमें दोस्तों L one plus L two नहीं होगा, क्यों? क्योंकि इसमें बताया जा रहा है कि कोई ट्रेन किसी दूसरी ट्रेन में बैठे व्यक्ति को पार कर रही है, तो व्यक्ति की लंबाई को हमेशा दोस्तों हम लोग कांस्टेंट मानते हैं, मीन्स जीरो। तो ये लंबाई हो जाएगी एल वन। ओके दोस्तों, तो दूरी L one plus L two कर सकते हैं, एल टू की जगह हम लोग जीरो मान लेंगे। ओके दोस्तों, अपान टी समय फिक्स रहता है दोस्तों। ओके, तो ये हो जाएगा S one minus S two equal to L one upon T, यही हमारा फार्मूला हो जाएगा। इस तरीके से आप इस टाइप के क्वेश्चन को हल कर सकते हैं जब भी क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए। तो दोस्तों चलिए हम लोग कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं जिससे कि आपका डाउट और क्लियर होगा। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, 180 मीटर लंबी एक ट्रेन है दोस्तों, ये मैंने एक ट्रेन मान ली एल 180 मीटर लंबी। तो ये एक ट्रेन है बहत्तर किलोमीटर की चाल से किसी बिजली के खंभे को कितने सेकंड में पार करेगी। तो मैंने एक, एक बिजली का खंभा बना दिया। तो मैंने आपको पीछे बताया था कि जब भी खंभा या आदमी हो तो उसकी लंबाई को हम लोग काउंट नहीं करते हैं, तो उसको लंबाई को जीरो मान लेंगे। ओके दोस्तों, तो पूछा गया कि कितने सेकंड में पार करेगी, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों। तो मैंने आपको पीछे बताया था कि चाल बराबर दूरी बटे समय होता है दोस्तों, फार्मूला पीछे बताया था पीछे। तो चाल बराबर दूरी बटे समय। ओके दोस्तों, चाल कितनी है दोस्तों, एस बराबर बहत्तर किलोमीटर और दूरी कितनी दोस्तों दी है एक सौ अस्सी मीटर, अपान समय कितना है, समय पूछा गया दोस्तों टी। तो दोस्तों ये मीटर में दूरी दी है, ये किलोमीटर में है, किलोमीटर पर आवर में, तो इसको भी मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे टी इक्वल टू हो जाएगा एक सौ अस्सी अपान बहत्तर, बहत्तर को मीटर पर सेकंड में क्या करेंगे पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, ये अठारह ऊपर जाएगा तो क्या होगा एक सौ अस्सी इंटू अठारह अपान बहत्तर बटे पाँच।
अब इसको काटेंगे अठारह चौक बहत्तर, तो ये हो जाएगा एक सौ अस्सी बटे बीस, जीरो से जीरो कटा, दो नहीं अठारह, तो हमारा आ जाएगा दोस्तों, समय पूछा गया तो नौ समय आ गया, नौ सेकेंड, यही हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आपको दोस्तों समझ में आया होगा पहला क्वेश्चन ये। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है, 140 मीटर लंबी ट्रेन है जो कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलते हुए 260 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करती है, तो प्लेटफॉर्म कितने समय में पार कर लेगी? प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार कर लेगी दोस्तों? तो मान लिया कोई ट्रेन है जिसकी लंबाई एल वन है बराबर 260 मीटर मान लेंगे, जो दिया हुआ है क्वेश्चन में, और एक ट्रेन है जो कि 140 मीटर की है और जिसकी speed है 60 किलोमीटर पर आवर की speed से, और तो पूछा गया है समय कितने सेकेंड कितने समय में पार कर लेगी। तो दोस्तों हमने पीछे आपको बताया था चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो दोस्तों जब लंबाई हमेशा जुड़ती है तो चाल कितनी कितनी दी हुई है दोस्तों, एक सौ सॉरी दोस्तों साठ किलोमीटर पर आवर की चाल दी हुई है ट्रेन की, और दूरी हमेशा लंबाई हमेशा जुड़ती है चाहे कैसी भी पोजीशन हो। तो 140 प्लस 260 अपान टी पूछा गया दोस्तों, तो टी इक्वल टू हो जाएगा 400 अपान साठ। अब 60 किलोमीटर पर घंटा को हम लोग मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे, तो पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, अठारह ऊपर जाएगा दोस्तों ये, तो ये हो जाएगा चार सौ इंटू अठारह अपान साठ इंटू पाँच। ओके दोस्तों, ये जीरो से जीरो कटा, छः तिया अठारह, फिर पाँच अठे चालीस, तो आ जाएगा आठ तिया चौबीस सेकेंड आ जाएगा आंसर। ओके दोस्तों, इस तरीके से आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आपको दोस्तों ये फिगर बनाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैंने आपको ये समझाने के लिए बताया है, इसलिए आप क्वेश्चन को आप मन में ही धरिए और जो वैल्यू दी है उनको पुट करके क्वेश्चन का आंसर निकाल दीजिए। तो चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों हमारा 160 मीटर लंबी कोई ट्रेन है और 440 मीटर लंबी सुरंग को 30 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल बताओ। तो हमने एक ट्रेन मान ली जिसकी लंबाई हमने 160 मीटर मानी, और ये एक सुरंग है जिसकी लंबाई है टोटल 440 मीटर। तो दोस्तों लंबाई तो हमेशा जुड़ती है, आपको मैंने बताया था कि पोजीशन जान जैसी भी दी हुई है, पर जो ट्रेन की जो चाल होगी उसको हम लोग जोड़ेंगे, ना कि सुरंग की चाल। सुरंग की कोई चाल ही नहीं होती क्योंकि वो स्थिर होता है, तो उसकी चाल कांस्टेंट होगी। ओके तो और समय इसमें दिया है टी बराबर थर्टी सेकेंड, और हमें निकालना है ट्रेन की चाल निकालना, ना कि सुरंग की चाल। सुरंग की चाल होगी ही नहीं पहली बात तो। तो फार्मूला मैंने आपको बताया था, चाल बराबर दूरी बटे समय। ओके, speed पूछा गया दोस्तों, चाल दूरी कितनी दी हुई है 160 प्लस 440 अपान समय कितना दिया हुआ थर्टी सेकेंड। ओके दोस्तों, तो ये हो जाएगा जीरो, छः चार दस की जीरो यहाँ से लगा एक, पाँच छः, छः सौ बटे थर्टी। तो ये जीरो से जीरो कटेगा, तीन से तीन, तीन दूनी छः, बीस मीटर पर सेकेंड। ये हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसकी चाल आ जाएगी बीस मीटर पर सेकेंड। तो इस प्रोसेस से आप क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एक सौ मीटर लंबी ट्रेन है जो कि सत्तर किलोमीटर की चाल से चल रही है और यह दस किलोमीटर की चाल से समान दिशा में दौड़ते हुए व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी। मान ली कोई ट्रेन है दोस्तों, एक सौ मीटर की लंबी कोई ट्रेन है और ये सत्तर किलोमीटर की चाल से हम लोग चल रही है, इसको एस वन मान लेंगे दोस्तों है, और यह दस किलोमीटर की चाल से समान दिशा में चल, दो, दोस्तों ये समान दिशा में दौड़ रहा है आदमी, ना कि आप जैसे कोई ट्रेन चल रही है आप पीछे की ओर थोड़ी पकड़ेंगे, आप आगे की ओर दौड़ेंगे तभी तो पकड़ पाएंगे। तो ये दौड़ रहा है दोस्तों, इसकी चाल है दस दस किलोमीटर चल, दस किलोमीटर पर आवर। तो मैंने आपको बताया था पीछे कि आदमी या खंभे की लंबाई को काउंट नहीं करते। ओके दोस्तों, तो पीछे फार्मूला बताया था मैंने, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो जब समान दिशा में दोनों पोजीशन हो तो क्या हो, तो मैंने बताया था चाल घटती है। तो S one minus S two equal to दूरी कितनी है, दूरी को हम लोग लंबाई L one plus L two, दूरी हमेशा जुड़ती है दोस्तों, अपान टी। ओके दोस्तों, एस वन कितना दिया दिया हुआ है सत्तर, एस टू कितना है दस, और ट्रेन की लंबाई है हंड्रेड, और सॉरी दोस्तों ये लंबाई जुड़ते जुड़ेगी नहीं, जुड़ती तो है पर आदमी की लंबाई जीरो है तो इसमें जीरो रख सकते हैं हम लोग। तो ये हो जाएगा हंड्रेड अपान समय पूछा गया है टी। ओके दोस्तों, तो ये साठ is equal to hundred upon T. अब करेंगे T is equal to hundred upon sixty, तो ये किलोमीटर पर घंटा है तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, तो ये टी is equal to हो जाएगा हंड्रेड इंटू अठारह, ये ऊपर जाएगा दोस्तों ये अपान साठ, जीरो से जीरो कटा, छः तिया अठारह, तो टी is equal to क्या हो जाएगा थर्टी सेकेंड। यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो ट्रेन जो है, जो ट्रेन जो है दोस्तों दौड़ते हुए व्यक्ति को तीस सेकंड में पार कर लेगी। अगर आपको ये दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपको पसंद आए। और नीचे दोस्तों हमें कमेंट करके बताइए कि आपको क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम नहीं है, जिसे मैं अगले वीडियो में आपको कन्फ्यूजन को दूर करूंगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई ट्रिक के साथ।